Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूं सुमैया। तो कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे और बहुत मज़े में होंगे। तो गाइस, सर्दियों का मौसम चल रहा है, ये मौसम बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इन दिनों हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। जैसे कि हमारे स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, या फिर हमारी एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फटी, रूखी, बेजान सी हो जाती हैं। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा lipbalm बनाकर दिखाऊंगी जो आपके लिप्स की ड्राइनेस को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देगा। हम तरह तरह के lipbalm यूज़ करते हैं, मार्केट से लाते हैं, लेकिन जो lipbalm हम natural ingredients से बनाएंगे वो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होगा। और लिप्स एक ऐसा पार्ट है हमारे फेस का जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, तो इसे बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। तो गाइस, हम जो lipbalm आज बनाने वाले हैं वो natural ingredients से बना होगा, जो हमारे लिप्स के लिए बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होगा। हम तरह तरह के मार्केट से lipbalm लेकर आते हैं, लेकिन ये जो lipbalm मैं आज आपको बनाकर दिखाने वाली हूँ ये natural ingredients से बना है, तो हमारे लिप्स के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर आप स्मोक करते हैं तो उस वजह से भी हमारे लिप्स का कलर डार्क हो जाता है, या लिपस्टिक का ज़्यादा यूज़ करते हैं इस वजह से भी हमारे लिप्स का कलर डार्क हो जाता है। तो आज जो मैं आपके साथ lipbalm शेयर करने वाली हूँ ये आपके लिप्स की पिगमेंट को दूर करने में हेल्प करेगा और ड्राइनेस तो बिल्कुल जड़ से ख़त्म होने वाली है आपकी, और ये आपके लिप्स को पिंकिश लुक देगा। तो चलिए गाइज, अब देख लेते हैं कि इसे किस तरह से बनाना है। इजीली आप इसे बना सकते हैं, कोई भी इसे यूज़ कर सकता है, इवन बच्चों के लिप्स पर भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज, इस lipbalm को बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे मीडियम साइज का बीट रूट यानी कि चुकंदर, जो आपको सर्दियों के मौसम में आसानी से मिल जाएगा। तो हम इसी का यूज़ करेंगे इस lipbalm को बनाने के लिए। अब हमें क्या करना है, इसे छील लेना है। तो गाइज, ये मैंने छील लिया है। अब हमें क्या करना है, इसके पीसीस कर लेने हैं। तो इसके हम पीसीस कर लेंगे। इसके बाद गाइस, पीसीस तो हमारे हो गए हैं। अब हमें इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। और इसका हमें जूस निकाल लेना है। तो गाइस, हमने ये बीट रूट का जूस निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है कि इसको हम स्ट्रेनर की हेल्प से स्ट्रेन कर कर इसके जूस को अलग कर लेंगे। इस तरह से हम पूरे जूस को अलग कर लेंगे।
इसके बाद हमें इस जूस को अच्छे से पकाना है जब तक कि ये आधा ना रह जाए। जितना आपने लिया है इसकी क्वांटिटी उससे हाफ हो जानी चाहिए, तब तक हमें इसे लो फ्लेम पर पकाना है। तो गाइज़ ये जितना ज़्यादा पकेगा इसका कलर भी धीरे धीरे डार्क होने लगेगा। देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो हमारा ये जूस बनकर रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कि ये गाढ़ा होने लगा है। तो अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। तो गाइस हमारा ये जूस बनकर रेडी हो गया था। अब हमारा जो सेकंड इंग्रेडिएंट है वो है एलोवेरा जेल। जैसा कि आप जानते ही होंगे कि एलोवेरा जेल के इतने फ़ायदे हैं कि मैं आपको बताती रहूँगी, आप सुनते सुनते थक जाएंगे। बहुत सारे मिनरल्स, विटामिन्स होते हैं जो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो ये हमारे लिप्स की ड्राइनेस को दूर करने में हेल्प करेगा। इसके बाद जो हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट है वो है कोकोनट ऑयल, जो आपके घर में इजीली मिल जाएगा। तो कोकोनट ऑयल का हमें यूज़ करना है इसमें। तो थोड़ा सा हम कोकोनट ऑयल ले लेंगे इसमें और इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कोकोनट ऑयल भी हमारे स्किन के लिए, हमारे लिप्स के लिए, हमारे हेयर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि ये आपस में कंबाइन हो जाएं। ये तीनों ही चीज़ें हमारे लिप्स के लिए बहुत अच्छी रहेंगी, ड्राइनेस को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देंगी। तो देखिए गाइस ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हमें क्या करना है, कोई भी खाली कंटेनर ले लेंगे, बिल्कुल साफ़ क्लीन होना चाहिए वो। तो मेरे पास ये निविया की डिब्बी रखी हुई थी तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। उसमें इसे हम स्टोर कर लेंगे। तो गाइस हमने इसे स्टोर तो कर लिया है, लेकिन अभी एक काम और बाकी रह गया है। तो हमें ये थर्टी मिनट्स के लिए फ्रिज में रखना है, यानी कि आधे घंटे हम इसे फ्रिज में रखेंगे, उसके बाद हम इसे यूज़ करेंगे। तो गाइस ये मैंने निकाल लिया है, थर्टी मिनट्स हो गए थे। तो अब देखिए आपको ये देखने में कैसा लग रहा है। तो हमारा ये lipbalm बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए मैं आपको लगाकर दिखाती हूँ अपने हैंड पर। देखिए कितना प्यारा कलर आया है, नेचुरल कलर है, लाइट कलर है। अगर आप डार्क कलर चाहते हैं तो थोड़ा सा आप क्वांटिटी बीट रूट की और इसमें ऐड कर लीजिए। बहुत अच्छा सर्दियों में ये lipbalm रहेगा। अगर आप इसका यूज़ करेंगे तो आपको कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने लिप्स पर। तो गाइज़ अब मैं इसे अपने लिप्स पर लगा कर दिखाती हूँ।
तो बहुत ही लाइट कलर का है। अगर आप इसका कलर डार्क करना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप इसमें बीट रूट का जूस और ज़्यादा ऐड कर लें तो इससे डार्क कलर भी हो जाएगा। थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी ले लें जूस की तो डार्क कलर आ जाएगा। लाइट शेड चाहते हैं तो ये परफेक्ट शेड है। तो इस तरह से आप इजीली इसे बना सकते हैं। आप दिन में दो तीन बार इसे लगाइए, एक दिन में बहुत अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। आप अपने बच्चों के लिप्स पर भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो गाइस बहुत ही अच्छा कलर आया है। अगर आप भी चाहते हैं अपने पिगमेंट को दूर करना और चाहते हैं कि आपके लिप्स भी पिंक हो जाएं तो इस lipbalm को आप एक बार मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। इजीली आप इसे बना सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो दिन में दो तीन बार आप इसे लगाइए, बच्चों के लिप्स पर भी, अपने लिप्स पर भी और के साथ भी शेयर करिए। तो इस विंटर सीजन आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, एक बार मेरे कहने से ज़रूर करिएगा।